तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमने 8 december, 10 december, 17 december का एग्जाम जैसे प्रेडिक्ट किया था वैसे बिल्कुल आया है। तो इस वीडियो में भी हम 24 december के लिए academic और GT दोनों के लिए इसकी प्रेडिक्शन जो है वह करने जा रहे हैं। ठीक है जी, ये मैं सारी प्रेडिक्शन अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे करने जा रहा हूं स्टूडेंट्स। ठीक है जी, और सबसे पहले जो है आप लोगों को रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आप देख रहे हैं satnam sir ielts, channel को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए हम आ, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए जी, 24 december का जो एग्जाम है academic और GT के साथ है, तो लेवल इसका जो है वो इजी और मॉडरेट के बीच में रहने के ज्यादा चांसेस हैं। ठीक है जी, अगर हम इंडिविजुअली बात करें लिसनिंग की, तो लिसनिंग में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको बताऊंगा। सिर्फ आपने लिसनिंग की प्रैक्टिस कैसे करनी है वो चीज मैं आपको बताने वाला हूं, तो प्लीज इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। अगर हम लिसनिंग की बात करें तो फर्स्ट पार्ट में आपको फिलअप्स देखने को मिलेंगी। मेनली तो आपको वन वर्ड ही आएगा, लेकिन जैसे कि स्टूडेंट आपको पता है पिछले जो एग्जाम जा रहे हैं उसमें टू वर्ड्स वाले और थ्री वर्ड्स वाले भी आ रहे हैं। तो प्लीज अपने जो टीचर्स हैं, अपने इंस्टीट्यूट हैं, उनको बोलिए कि आपको वो टू वर्ड्स वाले या थ्री वर्ड्स वाले जो ब्लैंक्स हैं उसकी भी वो उनको आपको प्रैक्टिस करवाएं। अगर आप हमारे चैनल पे देखेंगे तो हम रोज जो है शाम को बिल्कुल एग्जाम स्टाइल वाली लिसनिंग डालते हैं। उसमें हम नो मोर देन टू वर्ड्स वाले भी डालते हैं, नो मोर देन थ्री वर्ड्स वाले भी डालते हैं और कैम्ब्रिज वाला जो स्टाइल है वो भी डालते रहते हैं। तो प्लीज आप शाम को छह बजे हमारे चैनल पर लिसनिंग कर सकते हैं। अगर हम बात करें पार्ट टू की, तो मैचिंग इंफॉर्मेशन के साथ मैप जो है वो एक स्लॉट में दिख सकता है आपको, मे बी मॉर्निंग में या इवनिंग में, लेकिन इसकी प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी कम रहेगी इस बार, क्योंकि ऑलरेडी मैप जो है वो एग्जाम में आ चुका है। पार्ट थ्री में अगर बात करें तो लॉन्ग एमसीक्यू और उसके साथ आपको मैचिंग इन्फो जो है वो देखने को मिल सकती है। ठीक है जी, अगर आपको एमसीक्यू में दिक्कत है, चैनल पे ऑलरेडी वीडियोज हैं, आप उस पर जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सेक्शन फोर की अगर बात करें, वन वर्ड ही होगा मेनली, लेकिन प्लीज स्टूडेंट्स आप इसकी भी प्रैक्टिस जरूर करके जाना। हमारे चैनल के ऊपर आपको इसी प्रकार की लिसनिंग जो है वो रोज देखने को मिलती है। उसमें एमसीक्यू के साथ मैचिंग, जैसे कि अभी टेंथ december का इवनिंग स्लॉट में हुआ था तो वो चीज देखने को मिली थी। तो प्लीज स्टूडेंट उस चीज की जरूर अच्छे से प्रैक्टिस करके जाना जितने दिन भी आपके पास बचे हैं। ठीक है जी, सो स्टूडेंट प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए अगर आपको मेरी बात अच्छी लग रही है तो। अगर हम बात करें रीडिंग की, तो सबसे पहले हम academic वाली रीडिंग की बात करेंगे, और जो जो मैंने लिसनिंग की बात करी है वो जनरल वाले स्टूडेंट्स के ऊपर भी एप्लीकेबल होती है। ठीक है जी, क्योंकि लिसनिंग कंबाइन होती है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं होता, रीडिंग में डिफरेंस होता है। तो पहले हम academic वाले की बात करेंगे। तो academic वाले जो हैं उनको जो मेनली लिसनिंग जो आएगी फर्स्ट पैसेज में, वैसे लेवल उसका इजी मॉडरेट रहेगा। ओवरऑल फर्स्ट पैसेज में टू टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं, ट्रू फॉल्स not given के साथ आपको ब्लैंक्स देखने को मिल सकती हैं।
और अगर हम पैसेज 2 की बात करें तो students which paragraph contains the following information के चांसेस काफी ज्यादा हैं। उसके बाद समरी कंप्लीशन और राइटर के ओपिनियन आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर आपको which paragraph contains नहीं आता है तो फिर आपको जो है लिस्ट ऑफ हेडिंग देखने को मिल जाएंगे। तो लिस्ट ऑफ हेडिंग के ऊपर भी हमारे चैनल के ऊपर आपको 2 वीडियोस मिल जाएंगी, जिन स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर हम बात करें पैसेज 3 की, तो पैसेज 3 का जो लेवल है वो थोड़ा सा मॉडरेट रह सकता है इन कंपैरिजन टू फर्स्ट और सेकंड। फर्स्ट वाला इजी होगा, सेकंड थोड़ा सा मॉडरेट, थर्ड जो है उसका लेवल थोड़ा अबव मॉडरेट हो सकता है। तो उसमें आपको 4 टाइप के क्वेश्चंस की पॉसिबिलिटी है। सबसे पहले तो आपको एमसीक्यू देखने को मिलेंगे, मे बी 4 भी हो सकते हैं, 5 भी हो सकते हैं, yes no not given, matching sentence, या फिर आपको समरी मिलेगी, लेकिन वो समरी जो है वो ब्लैंक्स वाली जो बॉक्स बॉक्स वाली जो ब्लैंक्स होती हैं वो वाली होगी। तो काफी, आ, उसकी अच्छे से प्रैक्टिस करें, वो थोड़ी सी हार्ड होती हैं। ठीक है जी, तो इन दोनों में से एक चीज आपको पॉसिबिलिटी है, कोई भी आ सकता है, चाहे आपको मैचिंग सेंटेंस मिलेगा, अगर मैचिंग सेंटेंस नहीं मिला तो फिर आपको जो है ब्लैंक्स मिल जाएंगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस चीज की अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना। अब हम बात करते हैं GT वाले जो स्टूडेंट्स हैं, तो उनके लिए सबसे पहली जो क्वेश्चन टाइप है which paragraph contains following information, मतलब आपने जो, अ, इंफॉर्मेशन होती है उसको पैराग्राफ से मैच करना होता है, वो वाले आपको देखने को मिल सकते हैं। True false not given, list of heading, true false not given की जगह पर येस नो not given भी हो सकता है, फिल इन दी ब्लैंक्स और समरी कंप्लीशन, और उसके साथ लास्ट वाले पैसेज में आपको एमसीक्यू देखने को मिल सकते हैं। ठीक है जी, अगर हम बात करें राइटिंग की, तो राइटिंग अगर हम academic की बात करें तो academic में, आ, स्टूडेंट बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है लाइन, बार और मल्टी चार्ट की भी थोड़ी बहुत पॉसिबिलिटी है। मल्टी चार्ट होता है कि जैसे आपको कॉम्बिनेशन आता है कि एक लाइन भी दे दिया और उसके साथ आपको एक छोटा सा बार भी उन्होंने दे दिया, जैसे कि, आ, जो 17 को एग्जाम हुआ उसमें भी ऐसा ही देखने को मिला है। और मैप की प्रिपरेशन थोड़ी सी करके जाना, मैप के भी चांसेस हैं आने के। ठीक है जी, तो ये तीनों मैं आपको बोलूंगा अच्छे से रेडी करके जाना। उसके बाद अगर हम टास्क 2 की बात करें तो, और जो अगर हम GT वालों की बात करें तो GT वालों के लिए मेनली जो है वो इनफॉर्मल लेटर आने के चांसेस हैं। उसके अच्छे से जो स्टॉक फ्रेजेस हैं, ओपनिंग क्लोजिंग सारी अच्छे से प्रैक्टिस करके जाएं GT वाले। ठीक है जी, उसके बाद अगर हम बात करें, अ, टास्क 2 की, तो टास्क 2 में, अ, जो डिस्कस बोथ पॉइंट academic और GT दोनों को देखने को मिल सकता है। Agree disagree, to what extent agree disagree दोनों को देखने को मिल सकता है। ठीक है जी, और उसके साथ जो academic वाले हैं पॉजिटिव नेगेटिव डेवलपमेंट वाला जो क्वेश्चन उसको जरूर अच्छे से प्रैक्टिस करके जाएं। और उसके साथ अगर वाई वगैरह आता है उसका स्ट्रक्चर भी अपने टीचर से जरूर पूछें कि उसको कैसे लिखना है।
ठीक है जी। और रीजन सोल्यूशन के साथ या फिर रीजन इफेक्ट्स के साथ GT वाले जो स्टूडेंट है उनको अच्छे से रेडी करके जाना है। ये वाला क्वेश्चन टाइप इनके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी ज्यादा चांसेस हैं कि आपको ये वाला क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें कौन-कौन से एरियाज में से क्वेश्चन आ सकते हैं, तो आपको कुछ ये जो चीजें आपको दिख रही हैं, अभी मैं आपको एक गोल्डन टिप भी बताऊंगा। तो ये वाले जो, अ, क्वेश्चन टाइप हैं इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करके जाना, एम्प्लॉयमेंट के ऊपर, क्राइम के ऊपर, ये सब, अ, हेल्थ के ऊपर आपको अच्छे से रेडी करके रखना है सारा कंटेंट। गोल्डन टिप आपके लिए ये है कि आपको सारे जो ऑल ओल्ड क्वेश्चंस हैं पिछले दो मंथ में, क्योंकि अभी हमने देखा है कि बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो रिपीट होते हैं, ठीक है जी। तो अभी थोड़े टाइम पहले ही कुछ क्वेश्चंस आए हैं, लेकिन वो फिर से दोबारा जो है वो दिसंबर में देखने को मिले हैं। तो पिछले दो मंथ में आप हमारे चैनल के रिव्यू खोलेंगे, आपको लिस्ट मिल जाएगी, तो उसमें जितने भी मैंने रिव्यू डाले हैं, जितने भी वहां पे क्वेश्चंस आपको टास्क टू के देखने को मिले हैं, उनकी अच्छे से प्रैक्टिस करके जाना। मे भी हो सकता है अगर आप लकी हो तो उसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपको रिपीट हो सकता है। तो ये मैं आपको एक गोल्डन टिप देना चाहता था, ठीक है जी। तो मेरी तरफ से आपको गुड लक है, अच्छे से आप एग्जाम जो है उसमें परफॉर्म करके आए और आपका जो एग्जाम है वो अच्छा ही जाएगा, ठीक है जी। और जो जनवरी वाले हैं उनके लिए प्रेडिक्शन वीडियो बहुत जल्दी आ जाएगी 24 के एग्जाम के बाद। चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much.